Welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel ITI tuition में। दोस्तों आज के डेट में यहाँ पर जो ITI electrician second year का एग्ज़ाम हुआ है, इसमें जो है किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आज के वीडियो में बात करने वाले हैं। वीडियो को जो है आप सभी कंप्लीट देखिएगा। अगर आपका भी आने वाले दिनों में जो है electrician theory का एग्ज़ाम है तो वीडियो को जो है कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन क्या पूछा गया है। पहला क्वेश्चन पूछा गया है शेडेड पोल मोटर का उपयोग जो है कहाँ पर किया जाता है। ऑप्शन है हेयर ड्रायर में, पंखे में, गीला ग्राइंडर में या वॉशिंग मशीन में। तो इसका जो करेक्ट आंसर था यहाँ पर option number A hair dryer में इसका यूज करते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया था यहाँ पर देखिए सेकंड क्वेश्चन, अल्टरनेटर में आर्मेचर प्रतिक्रिया के कारण डीमैग्नेटाइजिंग प्रभाव की भरपाई जो है कैसे करें। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो है यहाँ पर ऑप्शन नंबर सेकंड, फील्ड उत्तेजना धारा में वृद्धि करके। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। थर्ड क्वेश्चन देखिए, तीसरा क्वेश्चन पूछा गया है, यदि डीसी शंट मोटर की फील्ड वाइंडिंग ओपन सर्किट में हो तो गति जो है क्या होगी। इसकी गति जो है चलना बंद हो जाएगी या मोटर सामान्य रूप से जो है चलने लगेगी या इसकी गति जो है धीमी हो जाएगी या फिर बहुत तेज़ गति में चलेगी। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर था ये जो है बहुत तेज़ गति में चलेगी। ऑप्शन डी जो है इसको क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर पूछा गया है, आर्मेचर वाइंडिंग का परीक्षण करने के लिए किस प्रकार के उपकरण का उपयोग किया जाता है। आर्मेचर वाइंडिंग का परीक्षण करने के लिए किस प्रकार के उपकरण का यूज करते हैं। तो यहाँ पर किसका यूज करते हैं, ग्राउलर का यूज किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पर पांचवा क्या पूछा गया है। पांचवा क्वेश्चन पूछा गया है, डीसी जनरेटर में क्या प्रभाव होता है अगर इसे जो है लंबे समय तक बंद रखा जाए। अगर डीसी जनरेटर को जो है क्या प्रभाव होगा अगर इसे जो है लंबे समय तक बंद ही रखा जाए। तो यहाँ पर क्या प्रभाव होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर इसका है, अपने अवशिष्ट चुंबकत्व को ये क्या करता है, खो देता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर छठा देखिए, छठा क्वेश्चन पूछा गया है, अवशिष्ट चुंबकत्व के अभाव में किस प्रकार के डीसी जनरेटर काम करता है। तो अवशिष्ट चुंबकत्व के अभाव में कौन सा डीसी जनरेटर काम करता है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, यहाँ पर इसका राइट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर सातवां देखिए, सातवां क्वेश्चन पूछा गया है, निम्न विकल्पों में से डीसी आपूर्ति पर कौन सा दीप जो है, कौन सा दीप लैंप यहाँ पर काम करता है? तो यहाँ पर देखिए कौन सा करेक्ट आंसर है। यहाँ पर जो है प्रतिदीप्त लैंप यानी कि फ्लोरोसेंट लैंप काम करता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर क्या पूछा गया है, भूमिगत कंड्यूट पाइप वायरिंग को और क्या कहते हैं? भूमिगत कंड्यूट पाइप वायरिंग का जो है दूसरा नाम पूछा गया है, तो इसका सेकंड नाम क्या होता है? क्वेश्चन नंबर एट का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, इसको जो है छदम या डक्ट वायरिंग भी कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर पूछा गया है, अल्टरनेटर पर क्या अंकित होता है? यानी कि अल्टरनेटर की रेटिंग पूछी गई है, तो अल्टरनेटर की जो रेटिंग होती है ये क्या होती है? केवीए या फिर जो है एमवीए होती है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दसवां देखिए, क्वेश्चन नंबर दसवां पूछा गया है, थ्री फेज प्रेरण मोटर के घूर्णन की दिशा को जो है परिवर्तित किए जाने के लिए क्या करना चाहिए? तो यहाँ पर क्या करना चाहिए? क्वेश्चन नंबर दस का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है, किन्हीं दो फेजों को आपस में जो है बदल देना चाहिए। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, ग्यारह नंबर का पूछा गया है, किस प्रकार का डायोड जो है एक विशेष धारा में वोल्टेज को नियंत्रित करता है? तो ये कौन सा डायोड होता है जो वोल्टेज को नियंत्रित करता है? तो ये कौन सा डायोड होता है? ये यहाँ पर होता है ग्यारह नंबर का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, है जेनर डायोड होता है। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए पूछा गया है, थ्री फेज प्रेरण मोटर में प्रति फेज कुंडलियों की संख्या जो है कितनी होती है? तो ये कितनी होती है? यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी है, कुंडलियों की संख्या बटे जो है फेज की संख्या के ये बराबर होती है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर तेरह तेरह नंबर का क्या पूछा गया है, स्पॉट लाइट का उपयोग जो है कहाँ पर किया जाता है? स्पॉट लाइट का यूज जो है कहाँ पर करते हैं? तो यहाँ इसका यूज जो है थिएटर में किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए चौदह यहाँ पर पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी प्रतिरोधक सामग्री ई वर्ग के प्रतिरोधन से संबंधित है? तो यहाँ पर जो है कौन संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर डी जो है ये ई वर्ग के अंतर्गत आता है, चमड़े का पेपर जो है ई वर्ग के अंतर्गत आता है।
अगला क्वेश्चन देखिए, आईजीबीटी का जो है पूरा नाम पूछा गया है। तो आईजीबीटी का जो है पूरा नाम क्या होता है? तो यहाँ पर देखिए पंद्रह का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी है, इंसुलेटेड गेट बाइपोलर ट्रांजिस्टर जो है इसका पूरा नाम होता है। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, आरसीसीबी का जो है पूरा नाम पूछा गया है। आरसीसीबी का जो पूरा नाम होता है क्या होता है? यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, रेसिड्यूल करंट सर्किट ब्रेकर। तो बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, सत्रह पूछा गया है, हिस्टेरिसिस मोटर का जो है क्या नुकसान है? हिस्टेरिसिस मोटर का जो है क्या नुकसान होता है? यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए है, इसकी दक्षता जो है कम होती है और ये कम शक्ति गुणांक का होता है, कम आघूर्ण इसका होता है और बहुत है यहाँ पर छोटा आकार इसका होता है। यही सब इसके जो है नुकसान होते हैं। अगला क्वेश्चन है अठारह नंबर का, थ्री फेज प्रेरण मोटर का स्टेटर जो है किसके समान होता है? थ्री फेज प्रेरण मोटर का स्टेटर जो है किसके समान होता है? तो यहाँ पर जो थ्री फेज अल्टरनेटर के ये समान होता है। तो राइट आंसर इसका है ऑप्शन नंबर सी। अगला है यहाँ पर पूछा गया है, मूविंग आयरन यम प्रकार के इंस्ट्रूमेंट के लिए किस प्रकार की आपूर्ति का यूज किया जाता है? तो यहाँ पर जो है एम आई टाइप के इंस्ट्रूमेंट के लिए किसका यूज करते हैं? तो एसी और डीसी दोनों का यूज करते हैं। तो यहाँ पर बी ऑप्शन जो है करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। बीस नंबर का क्वेश्चन देखिए पूछा गया है, स्व उत्तेजित डीसी जनित्र में अवशिष्ट चुंबक किस पर जो है उपलब्ध होता है? तो यहाँ पर ये किस पर उपलब्ध होता है? ये जो है क्षेत्र कुंडलन पर उपलब्ध होता है। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर देख सकते हैं आज की डेट में जो है इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं। उम्मीद है आप सभी को जो है यह वीडियो पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ऐसे ही पल पल की अपडेट आप सभी को यहाँ पर मिलती रहेगी। साथ ही साथ जो है प्लेलिस्ट को एक बार ज़रूर चेक करिए, वहाँ पर आप सभी के लिए जो है सभी ट्रेड के ऑफिशियल पेपर उपलब्ध हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching this video.